Hello friends, welcome back to my YouTube channel Kittu Ke funday. Class six NCERT science की सीरीज़ में आज हम लेके आ रहे हैं chapter number five, separation of substances. तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का चैप्टर। तो in daily routine we perform separation of substances like हम जो है सब्सटेंसेस की सेपरेशन अपनी डेली रूटीन में कैसे करते हैं, जैसे separate tea leaves from tea with the help of strainer. जैसे हम जब चाय बनाते हैं तो छन्नी की हेल्प से जो है वो टी लीव्स को और चाय का जो लिक्विड होता है उसको हम अलग करते हैं। मिल्क और butter is churn to separate butter. अगर आपने देखा होगा कि अपनी मदर को या अपनी ग्रैंड मदर को, तो उन्होंने मिल्क जो है या फिर बटर जो है उसको जो है चर्न किया होगा ताकि हमारा मक्खन जो है, बटर जो है वो अलग हो सके। सेपरेट ग्रेन्स फ्रॉम स्टॉक्स, ये आप किसी भी फील्ड या फार्मर में जाके देख सकते हैं कि ग्रेन्स को जो है उनके स्टॉक से कैसे अलग किया जाता है, हमारी गेहूँ, मक्की जो भी हमारे ग्रेन्स हैं। The substances to be separated may be particle of different size और मटेरियल। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि हमारा जो फर्स्ट वाला एग्जाम्पल था तो उसमें आप देखेंगे कि यहाँ पे जिस मटेरियल को अलग किया गया है तो उसमें पार्टिकल्स जो टी लीव्स थे वो थोड़े सॉलिड पार्टिकल थे और टी जो है वो हमारा लिक्विड है। तो ठीक है, तो मटेरियल यहाँ पे अलग अलग आ गया, एक लिक्विड हो गया और एक सॉलिड हो गया। और मिल्क और बटर में मिल्क जो है वो आ, क्या बोलते हैं, मिल्क या फिर बटर नहीं, सॉरी, यहाँ पे कर्ड हो गया हमारा, या लस्सी हो गई, उसको हम चर्न करते हैं ताकि हमारा बटर निकल जाए। तो उसमें क्या होता है कि ये जो होता है वो लिक्विड चीज़ होती है और यहाँ पे ये जो है वो थोड़ी सी सॉफ्ट सी हमारी एक चीज़ निकलती है। और सेपरेट ग्रेन्स फ्रॉम स्टॉक्स, तो यहाँ पे ये दोनों ही जो है वो सॉलिड चीज़ें हैं। तो इनमें साइज़ जो है, साइज़ यहाँ पे तो हमारा मटेरियल ही अलग आ गया। ग्रेन्स और स्टॉक्स में जो डिफरेंट जो है साइज़ डिफरेंट होता है, स्टॉक्स अलग होते हैं, लंबे लंबे होते हैं स्टॉक्स, उसके ऊपर जो आ, हमारे ग्रेन्स लगे होते हैं वो बहुत छोटे साइज़ के होते हैं। तो यहाँ पे ये चीज़ लिखी है, the substances to be separated, जो भी हमारे सब्सटेंस हमें सेपरेट करने होते हैं उनका डिफरेंट साइज़ हो सकता है या फिर वो डिफरेंट मटेरियल के बने हो सकते हैं। These may be solid हो सकते हैं, लिक्विड हो सकते हैं और इवन गैसेस, गैसेस भी हो सकती हैं। It is easy to separate materials if they are of bigger size, मतलब but if the materials are of smaller size then it is quite difficult to separate them. देखो अगर आपका जो हमें चीज़ सेपरेट करनी है अगर वो बिगर साइज़ की है तो हम उसको जो है वो देख सकते हैं आसानी से और उसको आसानी से आ, मतलब हाथ में पिक कर सकते हैं, उस चीज़ को हाथ में उठा सकते हैं, तो हम उसको आसानी से सेपरेट कर सकते हैं। लेकिन अगर वही चीज़ स्मॉल साइज़ की हो जाए, जैसे यहाँ पे अगर हमें ग्रेन्स में से स्टॉक्स देखने हैं, मतलब उसका हस्क देखना है थोड़ा सा पार्ट जो है, जैसे हम अगर चावल छानते हैं या फिर उसमें से तो हमें थोड़ा सा ईजी हो जाता है उसको। लेकिन अगर वही बारीक पार्टिकल हो जाए, जैसे नमक जितना बारीक हो जाए या फिर शुगर जितना बारीक क्रिस्टल पार्टिकल्स हो जाएँ, तो हमारे लिए उस सब्सटेंस को जो है वो सेपरेट करना थोड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है। तो यही चीज़ जो है वो यहाँ पे हमने यहाँ पे लिखी हुई है। तो चलिए अब चलते हैं हमारी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। Why do we separate substances. अब बात यह है कि हमें सेपरेट करने की ज़रूरत पड़ती ही क्यों है, सब्सटेंसेस को हम सेपरेट करते ही क्यों हैं। तो यहाँ पे आ गया to separate two different but useful materials. तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि आ, मतलब हमें जैसे हमें अब यहाँ पे हमने दही या लस्सी की बात की थी कि हमने बटर निकालना है, तो यहाँ पे हमारा जो मिल्क है, ठीक है, वो भी यूज़फुल है और उसके बाद जो सेपरेट हमने बटर किया वो भी हमारा यूज़फुल है। तो यहाँ पे to separate two different but useful materials. तो यहाँ पे क्या लिखा है कि हमारा आ, हमने जो है दो डिफरेंट बट यूज़फुल मटेरियल को सेपरेट किया, इसके लिए भी हमें सेपरेट करने की ज़रूरत पड़ती है। अब आ गया हमारा sorry to remove non useful components. अब यहाँ पे हम देख सकते हैं कि नॉन यूज़फुल कंपोनेंट्स है, तो जैसे हमारे चावल वगैरह आ गए, तो उसमें से कई बार हमारे आजकल मिलावट वाला सामान आ रहा है, तो चावलों में जैसे किसी ने पत्थर मिला दिया है या किसी चीज़ में, तो उसको जो है वो नॉन यूज़फुल, वो हमारे किसी काम का नहीं है, वो छोटे छोटे पत्थर जो हैं वो किसी काम के नहीं है, तो वो उनको निकालने को, तो ये हमारे आगे हमारे नॉन यूज़फुल जो है कंपोनेंट्स उनको रिमूव करने के लिए। थर्ड आगे टू रिमूव इम्प्योरिटीज़ और हार्मफुल कंपोनेंट्स। अब यहाँ पे जैसे चाय की बात की तो हमने तो वो तो सॉरी चावल की बात की तो उसमें तो वो नॉन यूज़फुल थे, लेकिन अगर हम जब चाय बनाते हैं तो उसमें चाय पत्ती तो डालनी ही पड़ेगी तभी बनेगी चाय। तो जैसे ही चाय पत्ती है, लेकिन जब वो चाय हमारी बनकर तैयार हो गई तो जो उसके बाद जो चाय पत्ती बच जाती है तो वो जो है वो इम्प्योरिटीज़ है, हम उसको कंज्यूम नहीं कर सकते, तो वो हमारे लिए हार्मफुल कंपोनेंट है, तो उसको अलग करने के लिए हमें जो है सब्सटेंसेस को सेपरेट करना पड़ता है। तो ये मेन बेसिक रीजंस हैं, आपके पास कोई और भी रीज़न हो सकता है। तो मेथड्स ऑफ सेपरेशन, अब मेथड हैं जो हमारे इस चैप्टर में डिस्कस किए गए हैं, तो वो है हमारे हैंड पिकिंग है, थ्रेशिंग है, हैंड पिकिंग है, थ्रेशिंग है, विनोइंग है, सीविंग है, सेडिमेंटेशन, डिकेंटेशन, फिल्ट्रेशन, इवेपोरेशन। तो हम यहाँ पे जो है वो वन बाय वन इन मेथड्स को डिस्कस करेंगे कि ये सारे मेथड्स कौन-कौन से हैं। ये चैप्टर थोड़ा लेंदी है तो इस चैप्टर को जो है वो मैंने दो पार्ट्स में बनाया है। तो आज हम सिर्फ अभी फर्स्ट, फर्स्ट पार्ट ही डिस्कस करेंगे, सेकंड पार्ट जो है वो जल्दी ही अपलोड होगा। तो अब हमारा जो फर्स्ट मेथड है वो है हमारा हैंड पिकिंग। हैंड पिकिंग में बोला है कि the method of hand picking can be used for separating slightly larger sized impurities like the pieces of dirt, stone and husk of wheat, rice और पल्सेस। तो यहाँ पे जो बोला है कि जो हैंड पिकिंग का जो मेथड है वो किस काम आता है, वो स्लाइटली जो लार्जर साइज्ड इम्प्योरिटीज़ होती हैं, जो हमारी बड़ी लार्जर साइज जिसको मैंने बोला कि हैंड में हम पिक कर सकते हैं। हैंड पिकिंग से आप सीधा रखिए कि ये मेथड हम तभी यूज़ करते हैं जिस जब हमें इम्प्योरिटीज़ को जो हैंड साइज़ में आ सके, हमारे हैंड मतलब हाथ से हम उनको उठा सके, ऐसी इम्प्योरिटीज़ को जो है वो पिक करने के लिए जो है हैंड पिकिंग मेथड जो है वो यूज़ होता है। इसमें आ गया पीसीज ऑफ डर्ट आ गया, स्टोन आ गया, हस्क ऑफ वीट और राइस और पल्सेस। आपने देखा होगा कि जब हमारे मम्मी वगैरह जो हैं वो अगर दाल बनाते हैं कोई या गेहूँ पिसवाने के लिए छोड़ते हैं तो वो थोड़ा-थोड़ा खुद कर लेते हैं। अगर गेहूँ ज़्यादा क्वांटिटी में है तो वो और तरीका यूज़ करते हैं, लेकिन अगर हमारा जैसे चावल बनाने हैं, दाल बनानी है तो वो, वो थोड़ा सा छानते हैं। तो वो जो मेथड है हमारा वो है हमारा hand picking method. Hand picking is usually used when quantity of impurities is much smaller in any substances. अब आप देखेंगे कि अगर चावल के आपने, अ, या फिर चावल लिया अगर आपने या दाल ली, तो अगर आपने उसमें दो गिलास डाल दिए तो उसमें क्वांटिटी शायद एक या दो चम्मच इतनी सी ही होगी हमारी जो है स्टोन्स या डर्ट की जो है, तो क्वांटिटी जो है इम्प्योरिटीज़ की वो मच स्मॉलर होती है। लेकिन अगर यही है कि थोड़े से ही दाने चावल के निकले बाकी सारा, तो आप जो है आप देखोगे कि आपको अलग किसे करना है, तो आप जिसकी क्वांटिटी स्मॉलर होगी आप उसी चीज़ को आप अलग करोगे। तो यहाँ पे ये चीज़ है कि quantity of impurities is smaller होती है किसी सब्सटेंस में, तभी आप हैंड पिकिंग जो है वो यूज़ करते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको अगली स्लाइड में दिखा भी दूँ कि applications of hand picking method में आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये गेहूँ में से जो है वो हस्क पार्टिकल जो है वो अलग किए जा रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये जो गलगल है या इसको हम हमारे भाषा में खट्टा बोल देते हैं, ठीक है, तो ये जो है आप यहाँ पे संतरे से अलग कर रहे हैं। तो ये देखो आप सामने, क्योंकि आप इन चीज़ों को हैंड से पिक कर सकते हो। यहाँ पे आप दाल की छंटनी कर रहे हो, उसमें कुछ पार्टिकल्स इम्प्योरिटीज़ हैं, ये ब्राउन ब्राउन से कलर की आपने अलग की हैं। और यहाँ पे भी आप कुछ जो है वो चुन रहे हैं, यहाँ पे यहाँ पे शायद साग पालक है कुछ, आप वहाँ से कुछ चुन रहे हैं। तो ये सारी जो है एप्लीकेशंस हैं हैंड पिकिंग मेथड की। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जब भी आपको कोई सेपरेट करना है सब्सटेंस तो आपको कौन सा मेथड यूज़ करना है। अब नेक्स्ट है हमारा थ्रेशिंग। तो threshing is the process that is use to separate grains from stalks. अब हमने बात की, यहाँ पे देखो जैसे हमारा ये स्टॉक स्टॉक होता है, जब भी हम ग्रेन देखते हैं, अगर आपने गेहूँ का, गेहूँ के खेत में अगर आप गए होंगे तो यहाँ पे उसका ये डंठल होता है, इसको स्टॉक बोल देते हैं। और इसके ऊपर जो है ये यहाँ पे ऐसे करके गेहूँ के ऐसे दाने से लगे होते हैं, इसके अंदर जो है वो गेहूँ के दाने से लगे होते हैं। तो आपने इस दानों को अलग करना है और इस ग्रेन बाकी जो स्टॉक है इसको आपने अलग करना है। तो इसके लिए जो प्रोसेस है हमारा वो है threshing. In this process the stalks are beaten to free the grain seeds. तो आप यहाँ पे यहाँ पे देखेंगे कि इनका जो है वो साइज़ बड़ा छोटा सा होता है स्टॉक्स सॉरी ग्रेन्स का, तो इतने इतने से होते हैं, इतने बड़े उसमें। तो आप क्या करोगे कि यहाँ से इसको पकड़ोगे स्टॉक से जो पकड़ोगे उसको अगर ज़ोर ज़ोर से आप एक किसी हार्ड सरफेस पे, जैसे हम पत्थर यूज़ कर लेते हैं कुछ, उस पर अगर आप ज़ोर ज़ोर से उसको झटकोगे, बीटन करोगे उसको, तो आप जो है वो ग्रेन जो है वो उस पौधे से अलग हो जाएगा, उस स्टॉक से अलग हो जाएगा। Threshing can be done by hands और with the help of blocks and machine. तो हम जो है इसको हैंड से भी कर सकते हैं, क्योंकि आपने हाथ से इसको पकड़ा और फिर पीटा, और या फिर आप ब्लॉक्स की हेल्प से। तो कई बार आप ऐसे कि आपने बिछा दिए, आपने ये सारे बहुत सारे स्टॉक्स होते हैं खेत में, बहुत सारे स्टॉक्स होते हैं, आपने उनको बिछा दिया, अगर ऊपर पशु लग पड़े चलने तो जैसे जैसे उनका पैर पड़ेगा इनके ऊपर तो ये स्टॉक्स जो है वो उनके वेट से थोड़ा थोड़ा जो है उनके मूवमेंट से अलग होना शुरू हो जाएंगे। और थर्ड जो है वो मशीन्स के थ्रू, तो इसका भी हम एग्जाम्पल देखते हैं। तो इस तरीके से जो प्रोसेस है इसको हम थ्रेशिंग बोलते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो मैंने आपको तीन चीज़ें बताई कि बाय हैंड जो है वो आप देखो ऐसे करते हैं, आपके पास ये स्टॉक्स है, आपने ऐसे बांध रखे हैं इकट्ठे करके और ये हार्ड सरफेस ले लिया है कोई कनस्तर जैसा, डब्बा जैसा, तो इसके ऊपर जो है आप ज़ोर ज़ोर से मार रहे हो तो इससे जो है वो आपके स्टॉक्स जो हैं वो अलग हो रहे हैं और ग्रेन्स जो हैं वो अलग हो रहे हैं। और यहाँ पे आप देखिए आपने ये सारे जो हैं ये यहाँ पे तो बांध रखे हैं, लेकिन यहाँ पे जो है आपने वो खोल रखे हैं और उसके ऊपर जो है ये ब्लॉक्स जो है वो यहाँ पे गोल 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 घूम रहे हैं और फिर यहाँ पे ग्रेन्स जो है वो स्टॉक से अलग हो रहे हैं। और यहाँ पे जो न्यू टेक्नोलॉजी में तो ये मशीन है, यहाँ से आप क्या होता है, यहाँ से ये जो ग्रेन्स स्टॉक्स विद ग्रेन है तो ये आप इसमें मशीन में डालते हो और यहाँ पे जो है दाने जो हैं वो यहाँ पे देखो ये लेडी जो है आपकी, सॉरी यहाँ पे मैं दिखाती हूँ आपको, ये लेडी जो है वो यहाँ पे देखो इन दानों को यहाँ से इकट्ठा कर रही है। ये देखो ये छोटा सा जो पोर्शन है यहाँ पे ये दानों को इकट्ठा कर रही है, हमारे ग्रेन्स को इकट्ठा कर रही है और जो स्टॉक्स हैं वो हमारे छोटे छोटे टुकड़ों में होकर यहाँ पे जो है वो जिसको हम पशुओं को खाने में इस्तेमाल करते हैं वहाँ पे इकट्ठा हो रहा है। तो इस तरीके से हम जो है वो थ्रेशिंग यूज़ करते हैं। अब नेक्स्ट प्रोसेस है हमारा, वो है हमारा विनोइंग। तो विनोइंग में क्या बोला है कि winnowing is a method of separation that uses wind to separate two components. अब यहाँ पे विनोइंग हमसे पूछा जा सकता है क्वेश्चन में कि कौन सा जो है वो मेथड है जो विंड को यूज़ करता है हमारा या हवा को यूज़ करता है हमारा टू कंपोनेंट्स को सेपरेट करने के लिए। तो वो हमारा जो मेथड है वो है हमारा विनोइंग। तो इसमें हम कैसे एयर को कैसे यूज़ करते हैं, winnowing is use to separate heavier and lighter components of a mixture. किसी मिक्सचर में मान लीजिए कोई भी मिक्सचर है उसमें एक कंपोनेंट जो वो है वो हैवी है, एक कंपोनेंट जो है वो लाइटर है। तो यहाँ पे जो है हम अगर जब ये वाला केस हो जाए तो हम जो है वो इसको यूज़ करते हैं विनोइंग को। विनोइंग में क्या होता है, this method is commonly used by farmers to separate lighter husk particles from heavier seeds और ग्रेन्स। तो हम देख सकते हैं कि चावल में जो है वो धान धान से बना होता है तो उसका जो बाहर का जो पार्ट होता है, अंदर चावल जो है वो हैवी होता है थोड़ा बाहर के उसके कवर से, जिसको हम वो लाइटर होता है, तो वहाँ पे कर सकते हैं। यही सेम चीज़ हमारे बाकी जगह भी होती है। कई बार हमारे गेहूँ के दानों में भी जो है वो थोड़ा थोड़ा जो है वो बाहर का पार्ट रह जाता है, मक्की में भी थोड़ा थोड़ा वाइट सा पार्ट रह जाता है। तो इसके लिए क्या किया, जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं एक लेडी ने क्या किया कि ये सारा उसने इस, इसको हम जो है छज्ज बोलते हैं, हम जो इसको लोकल लैंग्वेज में बोलते हैं छज। तो आपने इसमें जो है वो इकट्ठा कर लिया है सारा कुछ और फिर उसने इसको ऐसे थोड़ा सा टिल्ट किया है। पर ये तभी पॉसिबल है अगर आपकी हवा चल रही है। अगर आपका उधर हवा नहीं चल रही है तो इसको जो है लोग जो है वो फ़ैन का इस्तेमाल भी करते हैं इस तरीके से कि फ़ैन की हवा जो है इसके इस छज को लगे और जो हैवी पार्टिकल है वो हवा से नहीं उड़ पाएगा, उसका ढेर नीचे लग जाएगा और जो लाइट पार्टिकल होगा वो हवा से उड़ के अलग से एक ढेरी बना लेगा। तो इस मेथड को जो है ये आपने घर में अपने यूजुअली देखा होगा, अगर आप गांव में रहते हैं तो आपने यूजुअली देखा होगा। तो ये जो है हमारा मेथड है, इसको हम बोल देते हैं विनोइंग। चलिए अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट मेथड की तरफ, वो है हमारा सीविंग। तो अब सीविंग जो मेथड है इसमें लिखा है sieving is the method of separation that uses sieve to separate impurities from material. तो अब यहाँ पे सीव हमने एक तो चाय की छन्नी बोल दी, एक आपने किस तरीके की छन्नी जो है अपने घर में देखी, चाय की छन्नी होगी, फिर आपने आटा छन्नी देखी होगी। तो आप उसमें क्या करते हैं, देखिए जो चाय की छन्नी होती है उसमें आप जो इम्प्योरिटीज़ को है वो उसको अलग कर लेते हैं, तो आपके पास लिक्विड जो है वो बच जाता है। आटा छन्नी में क्या करते हैं तो आपके पास वो जो क्रिस्टल पार्टिकल्स हैं आटा के, बिल्कुल छोटे छोटे फाइन पार्टिकल्स होते हैं छोटे छोटे, वो बच जाते हैं, वो नीचे गिर जाते हैं और जो ऊपर है वो आपका वो जो भूसा है या कुछ भी एक्स्ट्रा जो चीज़ है, जो इम्प्योरिटीज़ जो हम आटे में यूज़ नहीं करेंगे या थोड़ा सा पत्थर वगैरह जो भी है वो हमारा अलग से बच जाता है। तो this method can be used when the components of mixture are of different size. अब आप देख सकते हैं कि जब आ, मैंने चाय की बात की तो वहाँ पे तो मटेरियल ही अलग है, मतलब एक लिक्विड है और एक सॉलिड है। लेकिन जब हमने आटे की बात की तो वो दोनों ही सॉलिड सॉलिड मटेरियल है। तो यहाँ पे बोल दिया कि वो दोनों डिफरेंट साइज़ के होंगे, क्योंकि जो हमारी छन्नी होती है उसमें छोटे छोटे जो है ऐसे ऐसे, जैसे ये गोल छन्नी है तो उसमें ऐसे छोटे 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 जो है वो ऐसे पार्टिकल छेद से बने होते हैं। तो उसमें जो बारीक साइज़ की जो चीज़ होगी वो नीचे निकल जाएगी और जो जो बड़े साइज़ की चीज़ होगी वो ऊपर छन्नी में ही फंस जाएगी। तो इस तरीके से जो है वो कंपोनेंट्स जो है वो अलग होते हैं थ्रू सीविंग।
Sieving is used to separate impurities from flour. यहाँ पे मैंने आपको एप्लीकेशन बता दी। At construction site sieving is used to separate sand from impurities like stones and pebbles. यहाँ पे आपने, यहाँ पे मैंने बताया, यहाँ पे छोटी सी, यहाँ पे भी आटा ही छाना जा रहा है। और यहाँ पे जो है, ये आप कंस्ट्रक्शन साइट में इसका जो, ये तो हम घरेलू यूज़ की बात कर रहे हैं, लाइक कंस्ट्रक्शन साइट पे देखिए यहाँ पे कितनी बड़ी यहाँ पे एक सीव सी बना रखी है और इसमें इन्होंने जो है वो सैंड जो है वो ऊपर डाला हुआ है और सैंड जो है जो साफ़ सुथरा सैंड है वो नीचे जा रहा है और इसमें इम्प्योरिटीज़ जो हैं वो यहाँ पे अलग से हमारी अलग हो रही हैं यहाँ पे। तो इस तरीके से जो हमने हमारे जो मेथड अभी तक हमने डिस्कस किए हैं वो हमारे हैं, हमने डिस्कस किया हैंड पिकिंग किया, थ्रेशिंग किया, विनोइंग किया एंड सीविंग किया। तो ये हमने आज जो है चार मेथड्स ऑफ सेपरेशन ही हमने डिस्कस किए हैं। नेक्स्ट पार्ट में हम ये जो फिफ्थ एंड सिक्स्थ है, सेडिमेंटेशन, डिकेंटेशन, फिल्ट्रेशन, इवेपोरेशन, जो भी पार्ट जो है वो इस चैप्टर का बचा है वो हम डिस्कस करेंगे। तो तब तक के लिए बने रहिए मेरे चैनल Kittu Ke funday के साथ। और अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको अपने फ्रेंड सर्कल में, अपने दोस्तों के साथ या अपने बड़ों के साथ शेयर करना ना भूलें और मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.